नमस्कार, Sai Son Study Zone में आप सभी लोगों का स्वागत है। और आज के अध्ययन का विषय है कलिंग युद्ध, जो प्राचीन भारत में घटी एक महत्वपूर्ण लड़ाइयों में एक है। तो आइए इसका अध्ययन आरंभ करते हैं। अशोक के तेरहवें अभिलेख के अनुसार उसने अपने राज्याभिषेक के आठ वर्ष बाद कलिंग की लड़ाई लड़ी थी। कलिंग विजय उसकी आखिरी विजय थी। यह युद्ध दो सौ बासठ, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में लड़ा गया था। युद्ध के कारण कलिंग पर विजय प्राप्त कर अशोक अपने साम्राज्य में विस्तार करना चाहता था। सामरिक दृष्टि से देखा जाए तो कलिंग बहुत महत्वपूर्ण स्थल था। स्थल और समुद्र दोनों मार्गों से दक्षिण भारत को जाने वाले मार्गों पर कलिंग का ही नियंत्रण हुआ करता था। यहाँ से दक्षिण पूर्वी देशों से आसानी से संबंध बनाए जा सकते थे। कलिंग युद्ध के परिणाम, मौर्य साम्राज्य का विस्तार हुआ, इसकी राजधानी तोशाली बनाई गई। इसने अशोक की साम्राज्य विस्तार की नीति का अंत कर दिया। कलिंग युद्ध का अशोक के जीवन पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ा। उसने अहिंसा, सत्य, प्रेम, दान, परोपकार का रास्ता अपना लिया। अशोक बौद्ध धर्म का अनुयायी बन गया। उसने बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार करना शुरू कर दिया। सम्राट अशोक अपने संसाधन प्रजा की भलाई में लगा दिए। उसने धम्म की स्थापना की। सम्राट अशोक दूसरे देशों से मैत्रीपूर्ण संबंध भी बनाने लगे। कलिंग युद्ध मौर्य साम्राज्य के पतन का कारण बना। अहिंसा की नीति के कारण उसके सैनिक युद्ध कला में पिछड़ने लगे। परिणाम स्वरूप धीरे धीरे उसका पतन आरंभ हो गया तथा अशोक की मृत्यु के 50 वर्ष के भीतर ही मौर्य साम्राज्य का पतन हो गया। इस युद्ध में लगभग एक लाख लोग मारे गए और लोगों को बंदी बनाकर मगध लाया गया और संपूर्ण कलिंग क्षेत्र में आग लगा दी गई। इस युद्ध के बाद अशोक का हृदय परिवर्तन हुआ और उसने हिंसा त्याग दी। इस युद्ध का वर्णन अशोक के तेरह शिलालेख में मिलता है। धन्यवाद।